बीजेपी के नवनियुक्त जिला उपाध्यक्ष गिरीश शर्मा ने कहा कि उन्हें जो नई ज़िम्मेदारी मिली है, उस दायित्व का वह ज़िम्मेदारी के साथ निर्वहन करेंगे। ACN Bharat के साथ खास मुलाकात में जिला उपाध्यक्ष शर्मा ने बीजेपी में कोई भी गुट होने से इनकार किया। कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुए बीजेपी जिला उपाध्यक्ष गिरीश शर्मा ने निगम मंडलों की सूची में सिंधिया समर्थकों का दबदबा होने पर कहा, बीजेपी में सभी कार्यकर्ता हैं, संगठन उन्हें समय समय पर ज़िम्मेदारी देता रहता है, इसमें किसी गुट का होना ज़रूरी नहीं। बीजेपी जिला उपाध्यक्ष गिरीश शर्मा से खास बातचीत की ACN Bharat की पॉलिटिकल एडिटर मुक्ता पाठक ने।
ACN Bharat में इस वक्त मेरे साथ मध्य प्रदेश भाजपा के जिला उपाध्यक्ष गिरीश शर्मा जी हैं। आइए हम इनसे बातचीत करते हैं। गिरीश जी, आपका ACN Bharat में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले तो आपको बहुत सारी बधाई हो। अभी जिस आपका अभी आप नए नए उपाध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं जिला,
जी जी।
नई ज़िम्मेदारी है, कैसे निभाएँगे, क्या अहम भूमिका रहेगी आपकी?
देखिए, भाजपा, भारतीय जनता पार्टी एक विशेष प्रकार का दल है। ये निरंतर वैचारिक चिंतनों से बनी हुई पार्टी है और कई बार ऐसा लगता है, हम लोग तो कुछ समय दूसरी पार्टियों में भी रहे और वहाँ से राजनीति शुरू की, लेकिन यहाँ देखें कि एक कैडर बेस्ड पार्टी है। संगठनात्मक जो विस्तार भारतीय जनता पार्टी का होता है और भारतीय जनता पार्टी में संगठन मूल रूप से कहीं ना कहीं शक्तिशाली होता है। आज हम सब, हम हम जैसे कई कार्यकर्ताओं को भारतीय जनता पार्टी ने एक महत्वपूर्ण ज़िम्मेदारी दी है। भोपाल जैसी राजधानी में ज़िले में उपाध्यक्ष का प्रभार भी दिया है, तो निश्चित तौर पर संगठन की जो आवश्यकताएँ हैं और निरंतर भारतीय जनता पार्टी का जो चिंतन है, भारतीय जनता पार्टी की जो विचारधारा है, इस विचारधारा को आम जनमानस तक और अंतिम छोर के व्यक्ति तक भारतीय जनता पार्टी की योजनाओं को, भारतीय जनता पार्टी की सरकार की विकास की योजनाओं को आम जनमानस तक पहुंचाना, ये भारतीय जनता पार्टी के हर कार्यकर्ता का लक्ष्य होना चाहिए और यही हर कार्यकर्ता की ज़िम्मेदारी भी है। तो पद महत्वपूर्ण नहीं होते, कार्यकर्ता कितनी निष्ठा, कितनी ईमानदारी के साथ अपने दल के प्रति अपनी पूरी निष्ठा के साथ अपने कार्यों को अंजाम देता है और संगठन की जो विचारधारा है, संगठन की जो सोच है, उस सोच को कैसे आम जनमानस तक जोड़ के, आम जनमानस को सोच से जोड़ सकता है, ये एक वैचारिक चिंतन चलते रहता है और सतत ये प्रक्रिया चलेगी। इस प्रक्रिया में जो भी हमें पार्टी के कर्णधार हैं, जो पार्टी के अध्यक्ष हैं या पार्टी का जो संगठन के पदाधिकारी लोग हैं, वो जो हमें ज़िम्मेदारी देंगे उसका निर्वहन पूर्ण निष्ठा और ईमानदारी से हमने करने का संकल्प लिया है।
जी, अभी देखा जाए, अभी भी जो जिस तरह से नियुक्ति हुई है, पहले तो कैबिनेट में मंत्रियों को जो जगह मिली, उसके बाद अभी निगम मंडल की जो नियुक्ति हुई और जितने भी जो नियुक्तियाँ हुई उसमें देखा जा रहा है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जी का जो पलड़ा है वो भारी है। उनके साथ जो लोग आए, जैसे आप भी उन्हीं के साथ कांग्रेस से बीजेपी में आए, तो आप सब लोगों को नवाजा गया है, तो उनका पलड़ा भारी है। इससे कहीं ना कहीं जो बीजेपी के जो जितने पुराने नेता हैं उनके मन में तो टीस है कि वो इतने सालों से जुड़े हैं, उनको वो तवज्जो नहीं मिल पा रही है जो आप सारे लोगों को मिल रही है।
निश्चित तौर पर माननीय ज्योतिरादित्य सिंधिया जी एक जननायक हैं। पिछली सरकार भी जब आई तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के फेस पर ही आई। एक आम जनमानस में उनकी अपनी पहुंच है, एक आम जनमानस तक जो जनसेवा का संकल्प लेकर वो आगे बढ़े थे, उसमें पार्टियां महत्वपूर्ण नहीं थी। एक तो एक व्यक्तिगत तौर पे भी एक आम जनता के मन में ये विश्वास था कि मध्य प्रदेश की दशा और दिशा को बदलने के लिए एक बेहतर चेहरा माननीय श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हो सकते हैं। लेकिन चूंकि पुरानी सरकार के कार्यकलाप सभी जानते हैं, एक तो पूरी पार्टी कांग्रेस पार्टी अपनी विचारधारा से ही पृथक हो गई है और आम जनमानस से जुड़े मुद्दों के लिए जो काम करना चाहिए, जिन संकल्पों को लेकर, जिन वादों को लेकर आपने सरकार बनाई थी और जनता ने आशीर्वाद, ऐसा नहीं आशीर्वाद नहीं दिया, जनता ने आशीर्वाद भी दिया, लेकिन पिछले पंद्रह महीनों में जो स्थिति इस प्रदेश की बनी कि ये प्रदेश एक लूट तंत्र का अड्डा बनकर रह गया था और यही नहीं, प्रदेश के प्रादेशिक मुख्यालय में दलालों का ऐसा जमवाड़ा बन गया था और आम जनमानस की जो चीज़ें थी, जिन बातों को लेकर आए थे, उन बातों से पूरी सरकार दूर दिखाई देती थी। तो धीरे धीरे शहने शहने जब सिंधिया जी ने इस चीज़ को देखा तो उन्होंने अपने आप को इससे पृथक करने का निर्णय लिया और एक राष्ट्रीय विचारधारा वाली पार्टी भारतीय जनता पार्टी, जिसमें भारतवर्ष को माँ के रूप में पूजा जाता, ये एकमात्र देश का ऐसा दल है जो अपने पृथ्वी को, अपने देश को, अपनी मातृभूमि को माँ के रूप में पूजता है। एक राष्ट्रीयता, राष्ट्रवाद की जो भावना से ओतप्रोत एक पार्टी थी।
ये बात तो ठीक है, चलिए, लेकिन मेरा जो सवाल है वो ये है कि आप लोग आए, आप लोगों को पदों से नवाजा जा रहा है, चाहे हम कैबिनेट की बात करें, चाहे निगम मंडल की बात करें या पार्टी संगठन में बात करें, तो इससे पुराने जो बीजेपी के नेता जो सालों से जुड़े हैं उनको तो नहीं मिल पा रहा वो पद, उससे उनके उन, उससे तो टीस है ना उनके मन में।
देखिए, इसमें जो संगठन चलता है वो पूरे सामंजस्य के साथ चलता है। सत्ता में एक विशेष तरीका समन्वय बिठाया जाता है, तभी सत्ता की सत्ता को गढ़ा जा सकता है। और जिस प्रकार से आज जो समन्वय है, जैसे दूध और पानी एक साथ मिक्स हो जाते हैं और फिर दूध का अंतर और पानी का अंतर पता नहीं चलता, उसी प्रकार से माननीय ज्योतिरादित्य सिंधिया जी एवं उनके साथ जो कुछ मंत्री, विधायक या हम जैसे छोटे कार्यकर्ता भी आए हैं, तो वो आज भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति और विचारधारा में सम्मिश्रित सम्मिश्रित हो चुके हैं। अब इसको किसी अलग गुट के रूप में देखना, इसको किसी अलग विचारधारा के रूप में देखना, क्योंकि हम उस विचारधारा को अडॉप्ट कर, करने की हमारे मन में इच्छा थी और कहीं ना कहीं उस विचारधारा को हम अडॉप्ट करना चाहते थे, तब तो इस दल में आए हैं। तो अब इस दल में एक मिश्रित विचारधारा है और सभी के सभी कार्यकर्ता, चाहे वो मंत्री हों, चाहे वो विधायक हों, या माननीय स्वयं श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हों, चाहे हम जैसे छोटे कार्यकर्ता भी हों, अब हम सब भारतीय जनता पार्टी के सदस्य हैं।
चलिए, आपने ACN Bharat को समय दिया, इतनी अच्छी बातचीत की, बहुत बहुत धन्यवाद और हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं।
बहुत धन्यवाद मुक्ता जी।
जी, तो ये थे गिरीश शर्मा जी, जिनको कि अभी नई जिम्मेदारी मिली है, अहम जिम्मेदारी मिली है भाजपा जिला के उपाध्यक्ष के रूप में, और उनका ये मानना है कि भले ही कांग्रेस से इन लोग बीजेपी आए हैं सिंधिया जी के साथ, लेकिन अब जो है कहीं कोई डिफरेंस नहीं है। ACN Bharat के लिए भोपाल से कैमरामैन ओबिस के साथ मुक्ता पाठक।